हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ स्वस्थ होंगे, अच्छे होंगे, मजे में होंगे और पॉजिटिव फील कर रहे होंगे। आपको हमेशा ही पॉजिटिव फील करना है क्योंकि एक पॉजिटिव आपके लाइफ में सौ गुना पॉजिटिविटी अट्रैक्ट करता है, राइट। और आज के इस रीडिंग में हम देखेंगे आपके पर्सन की current feelings आपके लिए और अगले 24 घंटों में इस रिश्ते में क्या हो सकता है, ठीक है। चैनल पर नहीं हो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इस वक्त इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, लाइक करने से एनर्जीज एक्सचेंज हो जाती है। अगर आपको आपकी Personal Reading करानी है, स्क्रीन पे दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप पर मैसेज कर सकते हो, वहां पे आपको डिटेल्स मिल जाएगी कॉल कैसे बुक करनी है। Angels, crystals, bracelet, crystal tree या तो क्रिस्टल्स के जो भी प्रोडक्ट्स लेने हैं सेम नंबर पे कांटेक्ट करना है, ठीक है। नंबर सिर्फ एक है जो वीडियो में और डिस्क्रिप्शन में है। गाइड करें यूनिवर्स। मेरे व्यूअर्स के पार्टनर के current feelings मेरे व्यूअर्स के लिए क्या है, इस वक्त की फीलिंग्स मेरे व्यूअर्स के लिए current feelings, yes, knight of swords, judgement, magician, four of swords, six of swords, guide करें यूनिवर्स। अगले 24 घंटों में इस रिश्ते में क्या हो सकता है, अगले 24 घंटों में इस रिश्ते में क्या हो सकता है, अगले 24 घंटों के energies, seven of pentacles, ten of cups, five of pentacles, three of wands, bottom में एम्प्रेस। मैजिशियन का कार्ड है तो रीडिंग सबके लिए निकल के आई है, ठीक है। मैजिशियन का कार्ड ऑल साइंस को शो करता है। तो आपके पर्सन की current feelings की बात करूँ तो इस वक्त आपके पर्सन खुद अपने साथ जस्टिस होने के बारे में ओवर थिंकिंग कर रहे हैं, बहुत ज्यादा परेशान है जहां पर भी है और जिस भी नेगेटिव एनवायरनमेंट में आपके पर्सन रह रहे हैं, इनको लग रहा है कि पता नहीं कब ये सब कुछ सही होगा। आपके पास, आपके पास आने का दिल बहुत कर रहा है, आपसे बात करने का दिल बहुत कर रहा है। इवन इस पर्सन को आपका बहुत ज्यादा अट्रैक्शन हो रहा है, एक एम्प्रेस के जैसा आपको देख रहे हैं करंट में, और आप भी इस पर्सन को सेम एम्प्रेस के जैसे ही देखते हो। मतलब कि आ-, अगर आप इस पर्सन की जिंदगी में नहीं भी रहोगे फिर भी आपके पर्सन का कुछ भी नहीं बिगड़ेगा, और आपके पर्सन को भी यही लगता है कि अगर आप इनकी लाइफ में नहीं भी रहोगे फिर भी आपका कुछ नहीं बिगड़ेगा। आपके अंदर वो पावर है कि आप बैठे बिठाए आपकी हर एक विश कंप्लीट करा के ले सकते हो, अपने लिए लड़ भी सकते हो, और किसी के लिए रोते और किसी के लिए एक जगह पे बैठकर रोने वालों में से आप नहीं हो। आप भले प्यार करते हो लेकिन प्यार से ज्यादा आपके अंदर इतना गुस्सा है कि आपके पर्सन की एक भी गलती को आप आसानी से माफ नहीं करोगे, और वही आपकी ताकत बनेगी, आपके वही आपकी ताकत बन रही है करंट में। आपके पर्सन ने एक गलती करी और आपने उसे बहुत ज्यादा सीरियसली लिया है, ठीक है। अब आपको इस पर्सन की कोई जरूरत नहीं है, आपको आपके पर्सन से भी बेटर ऑप्शंस मिल जाएंगे, आपको आपके पर्सन से भी बहुत अच्छे लोग मिलेंगे जो कि जिनमें से आप अपने लिए किसी को भी सिलेक्ट कर सकते हो।
ये आपको पता है, ठीक है। तो करंट में ना तो आप अपने पर्सन के लिए रो रहे हो, ना ही कुछ परेशान हो, इवन ये पर्सन आपके लिए पागल हो रहे हैं। जजमेंट है यहाँ पे, जिस भी एनवायरनमेंट में ये पर्सन रह रहे हैं इनको पागल किया जा रहा है। आप देख पाओगे स्किज़ोफ्रेनिया का कार्ड है यहाँ पे। ये पर्सन मेंटली करंट में बहुत ज्यादा डिस्टर्ब है और इनका इस वक्त बहुत दिल कर रहा है कि अभी के अभी आकर आपसे बात करे, आपको बताए अपनी जो भी प्रॉब्लम है, लेकिन ये पास्ट को भुला नहीं पा रहे। जैसे मैंने बोला, इन्होंने जो आपके साथ किया है वो बातें आपके दिमाग से तो जाती ही नहीं है, लेकिन आपके पर्सन खुद उन बातों को भुला नहीं पा रहे हैं। ये नहीं अपने आप को माफ कर पा रहे हैं, आपके बिना पागल हो रहे हैं, लेकिन फिर भी आपको बताने का कॉन्फिडेंस इस पर्सन के अंदर नहीं है, ठीक है। आपने तो इस पर्सन की तरफ पीठ कर दी है, अब आप इनको पीछे मुड़कर नहीं देखना चाहोगे। यस, इस पर्सन को लग रहा है करंट में कि भले प्यार के लिए नहीं, लेकिन इनको इस एनर्जी से बाहर निकलने के लिए आप ही इनको हेल्प कर सकते हो। तो ये आपसे फ्रेंडशिप का ऑफर आपको करना चाहते हैं और शायद हो भी सकता है कि इस पर्सन ने आपको बोला भी होगा कि आप दोनों के रिश्ते का कुछ हो नहीं सकता, लेकिन क्या दोस्त बन सकते हो, लेकिन आपने इस पर्सन की फ्रेंडशिप के ऑफर को ठुकरा दिया है। ऐसी कुछ एनर्जीज है, या तो इनका दिल करंट में कह रहा है कि तू भले उसे दोस्ती का ऑफर कर, तुझे क्या लगता है कि वो तेरी दोस्त बनेगी? नहीं, वो तुझे कभी उस नजर से देखेगी नहीं, क्योंकि वो तुझसे प्यार बहुत करती है। अभी नाराज है लेकिन दोस्ती तो कभी नहीं करेगी तुझसे। और ये किसी मिरेकल का वेट कर रहे हैं कि ऐसा कोई मिरेकल हो जाए और ये आपको ऑफर करे फ्रेंडशिप, और ये आपको ऑफर करे फ्रेंडशिप का, और आप इनके ऑफर को स्वीकार कर लो, ठीक है। इनको करंट में ये सब कुछ होना बहुत इम्पॉसिबल लग रहा है और ये मिराकल चाह रहे हैं यूनिवर्स से कि यूनिवर्स ऐसा कुछ मैजिक कर दे, क्योंकि ये इस एनर्जीज में और ज्यादा रहेंगे तो वो दिन दूर नहीं कि ये सच में पागल हो जाएंगे, ठीक है। इनको साइकेट्रिस्ट के करंट में भी शायद ट्रीटमेंट चल रही है, या तो ये सोच रहे कि इनको साइकेट्रिस्ट के पास जाना चाहिए। ये पर्सन सोते नहीं है, बहुत टाइम हो चुका है इस पर्सन ने अच्छे से नींद नहीं ली है, ठीक है। नींद के लिए तरस रहे हैं ये पर्सन। और जब भी सोते डरावने सपनों का इनको सामना करना पड़ता है और सपने आपको लेकर ही होती है कि इस पर्सन ने आपकी जिंदगी बर्बाद करी है, इस पर्सन की जिंदगी भी बर्बाद होगी, इनको माफ नहीं किया जाएगा। इनको ऐसे सपने आते हैं जो सपने भी इनको पागल कर रहे हैं, आपके ख्याल इस पर्सन को पागल कर रहे हैं, ठीक है। इनको इस रिश्ते को हील करना है, हारमोनी लानी है, रियूनियन करना है, भले फ्रेंडशिप करना पड़े चलेगा, लेकिन आपके कांटेक्ट में आना ही आना है। लेकिन मजबूरी है इस पर्सन की, क्योंकि आप इनका दोस्त नहीं बनना चाहोगे, ना चाहते मुआन के एनर्जीज है, इच्छा नहीं लेकिन इनको जाना पड़ेगा, क्योंकि आप तो मान ही नहीं रहे हो, आपका गुस्सा कम नहीं हो रहा है, ऐसा आपके पर्सन को करंट में लग रहा है, ठीक है। अगर अगले 24 घंटों की एनर्जीज की बात करूँ, यस ये एफर्ट्स लगाने के चांसेस है, आपको call message करने के चांसेस है, लेकिन आप इस पर्सन को कंप्लीट इग्नोर करने वाले हो, या तो ऐसी कुछ बातें सुना दोगे कि जिससे इनको लगेगा कि आपका तो सच में इस पर्सन के ऊपर ट्रस्ट नहीं रहा है।
आपका तो सच में आप जो भी ब्लेम कर रहे हो, आपको लग रहा है कि आप जो बोल रहे हो वो हर एक बात सच है। आप अपने पर्सन की प्रॉब्लम को समझ नहीं पा रहे हो। ये पर्सन ने आपसे बहुत प्यार किया है, लेकिन आपको वो प्यार दिखाई नहीं दे रहा। आपको सिर्फ इस पर्सन ने जो गलती करी है, थर्ड पार्टी को लाया है, या तो अपने घर वालों की मर्जी से आपसे दूर गए थे थर्ड पार्टी के लिए। ये बातें आपसे जो कि बर्दाश्त ही नहीं हो रही है और बार बार आपको लग रहा है कि घर वाले नहीं, आपके पर्सन को ही थर्ड पार्टी के पास जाना था, आपके पर्सन को ही किसी और से शादी करनी थी, या आपको धोखा देना चाहते थे। बार बार आपको यही लगता है और आप ये इनको बोलकर भी दिखाते हो। और अगले चौबीस घंटों में ऐसा ही कुछ होने वाला है। ये पर्सन तो आपसे बात करने के चांसेस है, प्यार शेयर करने के चांसेस है, लेकिन आपकी तरफ से इनको नेगेटिव एनर्जी दी जाएगी। आपकी तरफ से पास का डिस्कशन होगा, आप इनको बहुत ज्यादा गलत ब्लेम कर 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 इस पर्सन को मिलने से भी मना करोगे, इस पर्सन से बात करने से भी मना करोगे। आप इस पर्सन के सामने कोई कंडीशन रखने वाले हो कि चाहे जो हो जाए, अगर ये पर्सन आपसे बात कर रहे हैं, आपके साथ रिश्ते में आना चाहते हैं, तो इनको तो आपकी बात माननी पड़ेगी और अगर ये नहीं मानेंगे तो आपको ये रिश्ता नहीं चाहिए। ऐसी एनर्जीज रहेगी, ऐसा कुछ कम्युनिकेशन आपका होने के चांसेस है अगले चौबीस घंटों में, ठीक है। आपके पर्सन परेशान रहेंगे, नेगेटिव माइंडसेट में रहेंगे, डिप्रेशन में रहेंगे, ये रात भर सोएंगे नहीं और मतलब कि आप जो बोल रहे हो उसका कुछ रिप्लाई नहीं करेंगे, फिर फिर ये चुप बैठ लेंगे। इनको लगेगा कि जो आप चाह रहे हो वैसे अभी तो नहीं हो सकता और आप इस आपने तो इस पर्सन के प्यार को समझा ही नहीं, आपने इस पर्सन को बहुत ज्यादा गलत समझ लिया है और अपने दिल में प्यार की जगह पर नफरत भर ली है। ऐसी एनर्जीज आपके पर्सन को महसूस होगी अगले चौबीस घंटों में, ठीक है। गाइड करो यूनिवर्स। इनके पर्सन इस वक्त इनसे क्या बात करना चाहते हैं, करंट में इनके पार्टनर इनसे क्या बात करना चाहते हैं, करंट में इनके पार्टनर इनसे क्या बात करना चाहते हैं, वो आपको कहना चाहते हैं, जैसे मैंने एनर्जीज में आपको यही फील हुआ होगा कि ये पर्सन आपके साथ रीबर्थ करना चाहते हैं, चाहे वो दोस्त हो चाहे वो लव हो। वो आपको कह रहे हैं कि प्लीज आप इनको एक चांस दे दीजिए, ये आपके साथ इस रिश्ते में रियूनियन चाहते हैं, रीबर्थ चाहते हैं। अगर आपका इस पर्सन के प्यार पे भरोसा नहीं है तो एटलीस्ट आप इनका फ्रेंडशिप का ऑफर स्वीकार करो, आप इनके दोस्त बन जाओ, लेकिन प्लीज इस रिश्ते में रीबर्थ करने के लिए इस पर्सन को हेल्प करो। और ये कह रहे हैं कि बड़े उम्मीद से आपके पास आ रहे हैं और प्लीज आप इनकी उम्मीद को ना तोड़ो। गाइड करो यूनिवर्स। नियर फ्यूचर इनके रिश्ते में क्या होने वाला है, नियर फ्यूचर इनके रिश्ते में क्या होने वाला है, नियर फ्यूचर कि आपके पर्सन आपको लेकर किसी से गाइडेंस लेने वाले हैं इस रिश्ते में रीबर्थ को लेकर, आपसे बात करने को लेकर, इवन ये फ्रेंडशिप का ऑफर, इवन ये फ्रेंडशिप का ऑफर जो आपको करना चाहते हैं, ये सब कुछ किसी से डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। और इनको कोई ऐसा गाइडेंस देगा कि कोई फायदा नहीं है, तू चुप ही बैठ ले, कुछ मत कर, तू अगर ऐसा कुछ भी करने के लिए जाएगा तो और प्रॉब्लम बढ़ा लेगा, ठीक है। किसी के गाइडेंस को फॉलो कर कर आपके पर्सन आपसे अपनी फीलिंग छुपा लेंगे, फिर इनको लगेगा कि चुप बैठना ही सही है, ठीक है। गाइड करिए यूनिवर्स। तो ऐसी एनर्जीज में मेरे व्यूअर्स को क्या करना चाहिए?
ऐसी एनर्जीज में मेरे व्यूअर्स को क्या करना चाहिए, ऐसी एनर्जीज में मेरे व्यूअर्स को क्या करना चाहिए, आपको क्या करना चाहिए इस वक्त। यस, लेजीनेस, आप अपने पर्सन को कुछ ज्यादा ही लाइटली ले रहे हो, तो लाइटली मत लीजिए। और आपको जो फील हो रहा है ना ये पर्सन आपके लिए कुछ नहीं करेंगे, कभी नहीं आएंगे, तो इस थॉट्स को अपने माइंड से निकाल दो, ठीक है। इस सिचुएशन को स्वीकार करना आपके लिए जरूरी है, लेकिन आपको अपनी जिंदगी में ग्रो करने के ऊपर पार्टी सेलिब्रेशंस अटेंड करने हैं, दोस्तों में घूमना है, घर से बाहर निकलना है, मूवीज देखो, सेलिब्रेशंस करो, ठीक है। आपको करंट में गाइडेंस है कि आपको अपने आप को खुश रखने की कोशिश करनी है। आपकी खुशी वाले वाइब्रेशन से आपकी जिंदगी में खुशियां अट्रैक्ट करेंगे, ठीक है। अब और ये सिचुएशन आप खुद होकर चेंज भी नहीं कर सकते, ठीक है। लेकिन अपने आप को इस एनर्जीज में रखना, खुद के हालात बुरे कर लेना, हमेशा बीमारों जैसी एनर्जीज में रहना, अपने आप को डीमोटिवेट करना और थर्ड पार्टी को आपसे ज्यादा बेटर समझना, ये थॉट्स अपने ये थॉट्स आपके माइंड में चलाना बंद करना है आपको, ठीक है। आपके पर्सन भले करंट पे डिले कर रहे हैं, लेकिन आपकी ये एनर्जीज, आपकी ये खुशियां, आपका अपने जिंदगी में सेल्फ Love करना और दोस्तों के साथ घूमना फिरना, मजाक मस्ती, आपकी यही एनर्जीज आपके पर्सन को और पागल करेगी और मजबूर करेगी आपके पास आने के लिए, ठीक है। तो करंट में आपके लिए गाइडेंस है कि अपने आप को खुश रखो और कुछ नहीं करना है, ठीक है। तो ये यही है रीडिंग। अगर रीडिंग रेजोनेट है वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपको आपकी Personal Reading करानी है, स्क्रीन पे दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हो, वहां पे आपको डिटेल्स मिल जाएगी कॉल कैसे बुक करने हैं, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।